हेलो दोस्तों, welcome to Apnasapnajrf and welcome to daily one question practice series for part B for upcoming CSIR NET life science दिसंबर 2023। आइए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज कौन से क्वेश्चन को हम प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आज के क्वेश्चन को देखने से पहले कुछ ज़रूरी सी बातें मैं आपको बता देती हूँ। अभी हमने स्टार्ट की हुई है Part - B का daily one question practice series, part A के लिए भी daily one question practice series और पार्ट सी के लिए भी daily one question practice series. तो ये कोई पार्ट ए में हम 15 से 20 वीडियोज़ मैं अपलोड कर चुकी हूँ, जिसमें हमने 15 से 20 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं डेली एक के बिहाफ पर। ऐसे ही Part - B का भी स्टार्ट किया हुआ है, एक वीडियो आपको मिल गई है, यानी एक क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है। आज ये दूसरी वीडियो है। ऐसे ही आपके एग्जाम तक आपको रेगुलर वीडियो मिलती रहेंगी। और सेम ऐसे ही पार्ट सी के लिए भी होगा। पार्ट सी के लिए भी आपको डेली आपके एग्जाम तक एक क्वेश्चन रोज प्रैक्टिस करवाया जाएगा, जिसमें हम क्वेश्चन देखेंगे, उसका एक्सप्लेनेशन देखेंगे और फिर इसके आंसर को देखेंगे कि क्या उसका सही आंसर होगा। टाइमिंग की भी मैं एक बार बता देती हूँ। Part - B की जो वीडियो है वो आपको रोज़ 9 बजे मिला करेगी, पार्ट ए की जो वीडियो है वो आपको 12 बजे मिला करेगी और पार्ट सी की जो वीडियो है वो आपको शाम को 3 बजे मिला करेगी। तो ये टाइम जो है मैं कोशिश करूंगी कि समहाउ बिल्कुल सेम रहे, थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा तो वो आप देख लेना। लेकिन Part - B की वीडियो 9 बजे सुबह, पार्ट ए की फिर 12 बजे और पार्ट सी की आपको 3 बजे वीडियो मिल जाया करेगी। ठीक है, चलिए तो अब बढ़ते हैं अपने आज के क्वेश्चन पर, जो कि जून 2023 शिफ्ट 1 का क्वेश्चन है और ऑब्वियसली Part - B का है। दिया है during the glycolysis in plants alanine and related amino acids are directly produced from which one of the following precursor. जैसे ही सेल के अंदर रेस्पिरेशन होता है तो रेस्पिरेशन में जब ग्लाइकोलिसिस हो रहा होता है, जो कि फर्स्ट स्टेप है रेस्पिरेशन का, तो ग्लाइकोलिसिस के दौरान कुछ अमाइनो एसिड बन रहे होते हैं, उनमें से एलेनिन भी एक है। ठीक है, उनमें से एलेनिन एक है जो कि अमाइनो एसिड है और वो भी ग्लाइकोलिसिस के दौरान बनता है। आपको बताना है कि कौन सा कंपाउंड है इन चारों में से जो एलेनिन को फॉर्म करता है ड्यूरिंग द ग्लाइकोलिसिस। तो ये रेस्पिरेशन से भी आप टॉपिक मान सकते हैं या फिर ये अमाइनो एसिड का जो मेटाबॉलिज्म है वहां से भी आप इस क्वेश्चन को मान सकते हैं। तो अभी हमने रेस्पिरेशन भी पढ़ना स्टार्ट कर दिया है, ग्लाइकोलिसिस हम कंप्लीट भी कर चुके हैं। अगर वो वीडियोस आप नहीं देख रहे हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, अगर आप देखना चाहते हैं तो जाकर रेस्पिरेशन को अच्छे से पढ़ सकते हैं मेरे साथ में। ठीक है, चलिए देखते हैं क्वेश्चन में तो उसका आंसर क्या हो जाएगा। इसके लिए आपको बस ये केवल फ्लो चार्ट याद करना है। इस पर मैं एक डिटेल वीडियो भी बनाने वाली हूँ जल्दी ही, जहां पर मैं आपको इसके बारे में डिटेल में पढ़ाऊंगी कि कहाँ से क्या बनता है। अभी मैं आपको बता देती हूँ कि जब रेस्पिरेशन होता है तो स्टार्टिंग में ग्लूकोज जो है वो कन्वर्ट होता है पायरुवेट में। स्टार्टिंग में जब रेस्पिरेशन होता है तो ग्लूकोज कन्वर्ट होता है पायरुवेट में। इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं ग्लाइकोलिसिस। इसके बाद पायरुवेट मूव कर जाता है टीसीए साइकिल में, जिसको क्रेब्स साइकिल भी बोलते हैं, और वहां से भी बहुत सारे अमाइनो एसिड बनते हैं। तो अभी आपसे क्वेश्चन में पूछा कि ग्लाइकोलिसिस में बनता है एलेनिन, वो कहाँ से बनता है? तो देखो जब ग्लाइकोलिसिस होती है तो पायरुवेट बनता है लास्ट में, और उस पायरुवेट से आगे ही डेरिवेशन होता है एलेनिन का। मतलब ये पायरुवेट जो बना है ये आगे जाकर एलेनिन बनाता है, और भी बनाता है जैसे कि वैलिन है, ल्यूसिन है, आइसोल्यूसिन है, ये सारे अमाइनो एसिड जो है पायरुवेट बनाता है।
इससे अलग भी आप देखना चाहें तो यहाँ पर जो ट्रिप्टोफैन है, फिनाइल एलेनिन है, टायरोसिन है, ये बनाता है फोस्फोइनोल पायरुवेट। ये सब क्या है, इंटरमीडिएट ऑफ द ग्लाइकोलिसिस है, जो एक्ट करते हैं as a precursor of amino acid. ठीक है, ऐसे अगर बात करें थ्री फोस्फोग्लिसरेट की तो ये आगे जाकर बनाता है सेरीन। राइबोज फाइव फॉस्फेट की बात करें तो ये बनाता है हिस्टिडिन। ऐसे ही जब क्रेब्स साइकिल में हम अंदर मूव करेंगे तो वहां पर एक होता है अल्फा कीटोग्लूटरेट, एक होता है ऑक्सैलो एसिटेट। यहाँ पर भी ये जाकर आगे ग्लूटामेट बनाते हैं और ये आगे जाकर ग्लूटामिन, प्रोलिन, आर्जिनिन बनाता है। अगर बात करें ऑक्सैलो एसिटेट की तो ये एस्पार्टेट बनाता है और फिर एस्पार्टेट आगे जाकर एस्पेरेजिन, मिथ्योनिन, थ्रियोनिन और लाइसिन की फॉर्मेशन करता है। तो एक तरीके से ये क्या है, ये अमाइनो एसिड की फॉर्मेशन है कि हमारे बॉडी के अंदर जो अमाइनो एसिड है वो कैसे बनते हैं। फिर ये अमाइनो एसिड मिलकर प्रोटीन बनाते हैं, लेकिन ये खुद कैसे बनते हैं, ये बनते हैं जब रेस्पिरेशन होता है, उस दौरान कई सारे कंपाउंड बनते हैं, उन कंपाउंड के फर्दर डेरिवेशन से फिर अमाइनो एसिड बनता है। ठीक है, तो हम हमें हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि जो एलेनिन है वो किससे बनता है, तो देखिए इसका बिल्कुल साफ सा आंसर है कि पायरुवेट से फॉर्म होता है एलेनिन। ओके, तो हमारे इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा द थर्ड ऑप्शन। तो क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया है, ये इन्फॉर्मेशन अगर आपके लिए नहीं है तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन में। इस क्वेश्चन में अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके भी मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ में। Till then bye bye, take care.